जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबों का आपके अपने यूट्यूब चैनल संदीप मैथ्स में, जहां आज हम लोग बात करेंगे आर एस अग्रवाल नवीन अंकगणित का 15 बी का क्वेश्चन नंबर 17 से लेकर के 20 तक, क्योंकि मैं एक से लेकर के 16 तक का सॉल्यूशन आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं। तो आज की वीडियो में हम लोग लास्ट का चारों क्वेश्चन का सॉल्यूशन बनाएंगे। तो यहाँ पर 17 नंबर क्वेश्चन क्या है, ए एक कार्य को ए एक कार्य को छह दिन में पूरा कर सकता है जिसके लिए उसे नौ सौ रुपया दिए जाते हैं। ए को कितना दिया जा रहा है, नौ सौ रुपया दिया जा रहा है। वो काम वो कितने दिन में पूरा कर रहा है, तो छह दिन में पूरा कर रहा है। आगे कहता है ए तथा एक सहायक दोनों मिलकर इसे चार दिन में पूरा कर लेते हैं, सहायक को मिलने वाली धनराशि ज्ञात कीजिए। अब यहां पर ध्यान दीजिए, ए जो है वो कर रहा है कितना दिन, चार दिन कर रहा है, और एक सहायक को रखा है, इसलिए चार दिन में काम समाप्त हो जा रहा है। अब यहां पर ध्यान दीजिए, छह दिन में कितना मिला, नौ सौ रुपया मिला। अगर छह दिन में नौ सौ रुपया मिला है तो हमको क्या करना होगा, चार दिन में इसको कितना मिलेगा ये हमको पता करना होगा। तो आप करिए क्या, इसको तीन से भागा दीजिए, तीन दूना का छह और एक कटेगा तीन तिया नौ, कितना मिला तीन सौ, यानी कि दो दिन का कितना तीन सौ। तो दो दिन का अगर तीन सौ है तो चार दिन का कितना मिलेगा, छह सौ मिलेगा। यानी कि नौ सौ में छह सौ जो है वो ए को दे दिया जाएगा, बचा कितना, तो हमारा बच गया तीन सौ, जो किसको दिया जाएगा, सहायक को दिया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। अब हम लोग बनाएंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह में क्या कह रहा है, हरपाल केवल की तुलना में तीन गुना कार्यकुशल कारीगर है। अब ध्यान दीजिए, हरपाल हरपाल जो है वो केवल की गुण कंपैरिजन में तीन गुना, अगर ये तीन काम करता है तो ये कितना करेगा, एक काम करेगा। तीन गुना कार्यकुशल हरपाल है तो हरपाल अगर तीन गुना तीन काम करता है केवल कितना करेगा, एक करेगा। और अगर हम समय का बात कर ले तो समय जो होता है वो क्षमता का जस्ट उल्टा होता है, यानी कि अगर ए हरपाल किसी काम को एक दिन में करता है तो केवल तीन दिन में करेगा। आगे क्या कहता है, आगे कहता है तथा किसी कार्य को करने में केवल से दस दिन कम लेता है। आप ध्यान दीजिए, ए जो है वो दस दिन कम लेता है। अगर हम यहां पर रेशियो में अंतर देखें तो कितना का अंतर आ रहा है, दो का अंतर आ रहा है, और समय में अंतर देखें तो कितने का आ रहा है, दस का आ रहा है। यानी कि दो का वैल्यू क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, तो एक का वैल्यू क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा। यानी कि हरपाल को कितना लगता है, पांच दिन लगता है, और केवल को कितना लगता है, तो दस पचे सॉरी पांच दिया पंद्रह दिन। ठीक है, ए को लग, हरपाल को लगता है पांच दिन और केवल को लगता है पंद्रह दिन। क्या बोला है, उसी कार्य को पूरा करने में केवल कितना दिन लेगा, तो केवल कितना दिन लेगा, पंद्रह दिन लेगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। अब हम लोग बनाते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। यहाँ क्वेश्चन नंबर उन्नीस में कह रहा है पी तथा क्यू किसी कार्य को क्रमशः नौ दिन और बारह दिन में समाप्त करते हैं, किंतु वे पी द्वारा कार्य आरंभ करने के उपरांत बारी बारी एक एक दिन कार्य करते हैं, कार्य को पूरा करने में कितना समय लगेगा। अब ध्यान दीजिए, पी को लगता है नौ दिन, क्यू को लगता है बारह दिन। सिंपली इसका अगर हम एलसीएम निकाल ले तो क्या हो जाएगा, छत्तीस आ जाएगा। टोटल काम हम मान लेंगे छत्तीस, जिसको पी नौ दिन में करता है तो एक दिन में चार करेगा, क्यू जो है वो बारह दिन में छत्तीस करता है तो एक दिन में तीन करेगा। आगे क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि पहला दिन पी करता है, फिर क्यू करता है, फिर पी, फिर क्यू, इस तरह से काम चलता चला जाता है। आपको बताना है कितने दिनों में ये काम समाप्त हो जाएगा। अब ध्यान दीजिए, पहला दिन चार काम हुआ, दूसरा दिन तीन काम हुआ, यानी कि दो दिन का काम कितना हो गया, सात हो गया। अब आप क्या कीजिए ना, छत्तीस को भाग लगाइए सात से, तो अगर हम देखें तो सात पचे पैंतीस पांच बार में कटेगा, यानी कि अगर हम इसको पांच करें कितना आ जा रहा है हमारा, पैंतीस आ जा रहा है। तो ये सात जो है वो दो दिन का काम है और ये ऐसा ऐसा कितना पांच ले यानी कितना दस दिन, यानी कि हमारा जो आंसर होने वाला वो क्या होगा, दस या दस से बड़ा होगा, क्योंकि पैंतीस काम होने के बाद एक काम हमारा बच जा रहा है, यानी कि दस प्लस हमारा आंसर होने वाला है। अब यहाँ पर दस से बड़ा कौन सा संख्या, एक तो ये दिया हुआ है, एक तो ये दिया हुआ, हम मान लेते हैं ग्यारह दिन, तो दस दिन के बाद ग्यारहवां दिन कौन आएगा, ध्यान दीजिए यहाँ पे पहले आ रहा है पी, यानी कि पहला दिन आया पी, दूसरा दिन क्यू, पहला दिन पी फिर क्यू फिर पी आ रहा है, यानी कि ओड दिनों में कौन आता है, पी आता है, यानी कि अगला दिन यानी कि ग्यारहवां दिन कौन आएगा, पी आएगा और करेगा कितना काम, चार काम। तो अगर चार काम बचता तो हम लोग आंसर लगाते हैं ग्यारह, लेकिन चार काम यहाँ बचा नहीं, इसलिए आंसर हमारा क्या हो जाएगा, दस पूर्णांक एक बट्टा चार दिन। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है या फिर इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है। क्या है यहाँ पर, एक पुरुष तथा एक महिला किस, किसी कार्य को तैंतीस दिन में पूरा करते हैं, मतलब एक पुरुष, एक पुरुष और एक महिला अगर मिल जाए तो काम कितना दिन में समाप्त हो जाता है, तो तैंतीस दिन में, ठीक है, काम कितने दिन में समाप्त हो जाता है, तो तैंतीस दिन में, ठीक है। आगे क्या कहता है, उनके कार्य, कार्य करने की क्षमता चौदह और ग्यारह, मतलब एक पुरुष अगर चौदह काम करता है तो महिला कितना करेगी, ग्यारह करेगी, यहां तक ठीक है। आगे कहता है एक महिला को उस कार्य को अकेले पूरा करने में कितना दिन लगे। अब यहां पर ध्यान दीजिए, मान लेते एक आदमी चौदह काम किया, एक महिला ग्यारह काम किया, दोनों मिला गई है और इसको गुना कर दिया कितना से, तैंतीस से, क्योंकि एक दिन में ये चौदह करती है और ग्यारह करती है, तो चौदह प्लस ग्यारह कितना हो गया हमारा, हो जाएगा पच्चीस काम गुना तैंतीस, तो ये हुआ हमारा टोटल काम। अब यहां पर ध्यान दीजिए, अगर हम एक महिला को लगाते हैं तो महिला एक दिन में कितना काम करेगी, तो महिला एक दिन में ग्यारह काम ही कर रही है। टोटल काम है हमारा पच्चीस गुना तैंतीस और महिला एक दिन में कितना कर रही है, ग्यारह कर रही है, तो यहाँ पर ग्यारह से आप इसको भागा दे दीजिए, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस, पच्चीस तिया पचहत्तर दिन, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। तो ये हुआ टाइम एंड वर्क का जो पंद्रह बी का क्वेश्चन था उसका सारा सॉल्यूशन। आप लोग कमेंट में मेरे को ये बता दीजिए कि आप लोग आर एस अग्रवाल नवीन अंकगणित का किस चैप्टर का बी का पोर्शन, मतलब जो बी वाला पार्ट है किस चैप्टर का आप लोग चाहते हैं कि मैं उसका पहले वीडियो बनाऊं। आप लोग जिसका कहेंगे फर्स्ट टाइम जो कमेंट करेंगे उसी का वीडियो मैं आप लोगों को बना करके दूंगा। और मैं बी का time and work, time and work बोलते हैं अंक गणित का जो हमारा आर एस अग्रवाल का जो बुक है न्यू एडिशन का है, आप जिसका भी बी का बोलिएगा मैं उसका वीडियो बना करके आप लोगों को दे दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।